Hello guys, this is meenakshi varshney. Welcome back to my YouTube channel Smart Classes with meenakshi varshney. आज हम आपके इस वीडियो में देखने जा रहे हैं present continuous टेंस का इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव। इससे पहले अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंटेरोगेटिव ये सारी हम पहले वीडियोस में देख चुके हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक वो नहीं देखा है तो पहले प्लीज़ वो देखें, क्योंकि तभी हो सकता है आपके ये सारी चीज़ें समझ में आए। तो पहले प्लीज़ वो वीडियो जाके देखें। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव। देखिए, सबसे पहले मैं इसका स्ट्रक्चर लिख रही हूँ जिसकी आपको आसानी रहे, और इसकी मैं पहचान किस तरीके से आप पहचानेंगे वो मैं आपको लिखा चुकी हूँ पहले से ही। तो इसके लिए सबसे पहले आपका आएगा, ये आपको पता होना चाहिए, इसमें वापस लिख देनी, इसमें जो हेल्पिंग वर्ब यूज़ होने वाली हैं वो होती हैं आपकी इज़, एम और आर। ये हालांकि मैं पहले बता चुकी हूँ, लेकिन वापस से रिपीट कर दिया मैंने। तो इज़, एम या are plus subject plus subject के जस्ट बाद ही नॉट आएगा, ठीक है। सिर्फ, सिर्फ आप प्रेजेंट का अच्छे से समझ लेंगे ना, प्रेजेंट इंडेफिनिट continuous, उसके बाद ना सारे आपसे अच्छे अपने आप से आ जाएंगे, क्योंकि एक ही का सारे रूल रिपीट होते हैं, बस ये हेल्पिंग वर्ब चेंज हो जाती हैं। Is am are subject not plus verb की first form plus object plus question mark. आप चाहो तो एटसेट्रा वर्ड भी लगा सकते हैं, एटसेट्रा वर्ड्स, उसके बाद क्वेश्चन मार्क, ठीक है। चलिए इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। क्या राहुल पत्र नहीं लिख रहा है, ठीक है। क्या राहुल पत्र नहीं लिख रहा है, आपको यहाँ समझ में आ रहा होगा, आगे क्वेश्चन भी पूछा रहा और नहीं भी आ रही है, ठीक है। तो चलिए, जैसे कि मैंने आपको बताया राहुल आपका सिंगुलर है, तो उसके अकॉर्डिंग is, is Rahul not, अब वर्ब, वर्ब क्या है, लिखना, तो राइटिंग the letter, okay. तो ये हो गया। चलिए इसके बाद देखते हैं क्वेश्चनेटिव। क्वेश्चनेटिव को ही आप डबल इंटेरोगेटिव भी बोल दिया जाता है, ठीक है। तो इसे आप डबल इंटेरोगेटिव भी बोल देते हैं। आगे अब तो चलिए, तो क्वेश्चनेटिव को ही आप डबल इंटेरोगेटिव बोलते हैं। चलिए इसका भी स्ट्रक्चर देख लेते हैं। सबसे पहले आपके क्वेश्चन वर्ड्स आएंगे। क्वेश्चन वर्ड जैसे what, why, question word plus आपकी वापस से जैसे आपका इंटेरोगेटिव और वो था ना प्लस नेगेटिव, वही आप देख लें। इसके बाद वही है पूरा, बस एक ये ध्यान रखना क्वेश्चन वर्ड है आगे और कुछ भी नहीं है, बाकी का सब वैसे के वैसा है। Is M या आर Plus subject plus verb की first form plus I N G. आप बोल रहे हो मैम आपने नॉट तो लगाया नहीं। अगर क्वेश्चन नेगेटिव प्लस नेगेटिव होता है तो हम सब्जेक्ट के बाद जस्ट नॉट लगा देंगे। एक उसका भी अभी आपको दिखाऊँगी, टेंशन वाली बात नहीं है। Etcetera word plus question mark, ठीक है। अगर कुछ एक्स्ट्रा एटसेट्रा वर्ड्स हैं तो लगाइए, अदरवाइज आप आगे चल सकते हैं, ठीक है। तो इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। माली पौधे क्यों नहीं काट रहा है? अब आप बोल रहे होंगे कि हमें समझ में कैसे आएगा, क्वेश्चन तो दोनों में पूछे जा रहे हैं, हमें समझ में कैसे आएगा कि कौन सा आपका डबल इंटेरोगेटिव है या कौन सा आपका इंटेरोगेटिव है। देखिए सबसे अच्छा वाला डिफरेंस क्या है, सिंपल बता देती हूँ मैं आपको एक ही बार में। क्या अगर ये सिर्फ आगे आ रहा है, क्या वर्ड अगर आपका आगे आ रहा है तो वो आपका इंटेरोगेटिव है। वो एक अलग बात है कि नॉट आ रहा है तो नेगेटिव भी ऐड हो जाएगा। सिर्फ अगर आपका ये क्या वर्ड आगे आता है तो, तो ये आपका इंटेरोगेटिव है। लेकिन यही शब्द अगर बीच में आ जाते हैं, क्वेश्चन वाले जो शब्द होते हैं, वर्ड्स होते हैं, ये अगर मिड में आ जाते हैं, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं क्यों, ठीक है, ये मिड में आ रहा है, स्टार्टिंग में तो नहीं आ रहा, तो ये आपका क्या हो जाएगा, डबल इंटेरोगेटिव, ठीक है। और तो इसी तरीके से यहाँ अगर नेगेटिव और लग गया, यहाँ मैंने आपको साथ के साथ नेगेटिव वाला बता दिया है, अभी नेगेटिव वाला भी मत देखिए, माली पौधे क्यों काट रहा है, क्योंकि मैंने भी क्वेश्चन नेगेटिव का लिखा है तो आप नहीं मत लगाइए, ठीक है। माली पौधे क्यों काट रहा है, तो सबसे पहली पहचान हो गई आपकी कि अगर आपका आगे आ रहा है तो इंटेरोगेटिव है, और अगर वही क्वेश्चन वर्ड्स बीच में आ रहे हैं तो डबल इंटेरोगेटिव है, बस और कुछ भी नहीं है। इंटेरोगेटिव में सिर्फ क्या ही आता है, ऐसा नहीं है क्यों, कहाँ, कैसे, कुछ भी ऐसा नहीं, सिर्फ क्या ही आएगा। लेकिन अगर क्यों, क्या, कैसे, कहाँ, ये सब चीज़ें बीच में आ रही हैं, कभी कभार हो सकता है स्टार्टिंग में भी, लेकिन अगर ये बीच में आ रही हैं तो आपका क्या हो जाएगा, ये आपका डबल इंटेरोगेटिव हो जाएगा। तो इसे कैसे बनाएंगे, वाई, वाई, ठीक है। अब माली हम देख रहे हैं, माली पौधे क्यों काट रहे हैं, अगर मैं बोलती तो प्लूरल में चला जाता है, लेकिन यहाँ क्या है, रहा है। कभी कभार ऐसा होता है कि किसी को हम रिस्पेक्ट देने के लिए रहे हैं उसमें चले जाते हैं, तो वो डिपेंड करता है उसके सब्जेक्ट के सिंगुलर या प्लूरल होने पर। जैसे सपोज करो माताजी फल काट रही हैं, अब माताजी को ऐसे तो बोलेंगे नहीं कि माताजी फल काट रही है, तो वो थोड़ा डिसरिस्पेक्ट में चला जाता है। तो इस वजह से वहाँ भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा कहाँ डबल आ रहा है, सॉरी कहाँ सिंगुलर आ रहा है, कहाँ प्लूरल आ रहा है, जिसकी वजह से। तो देखिए वाई, अब माली एक है तो why is the gardener Why is the gardener, अब क्या आएगा, वर्ब, वर्ब है अपना, वर्ब मतलब काटना, कटिंग, और उसमें I N G लगा दी मैंने साथ में, तो cutting the plants. Why is the gardener cutting the plants, और ये क्वेश्चन मार्क, ठीक है। इसी का नेगेटिव वाला पार्ट देख लीजिए, अगर आपका इसी का नेगेटिव आ रहा है, क्वेश्चन, क्वेश्चनेटिव प्लस नेगेटिव, ठीक है, इसी का भी देख लेते हैं। तो इसमें क्या होगा, क्वेश्चन वर्ड वापस से plus is am are plus subject plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G, वापस से वही सारी चीज़ें हैं, ऑब्जेक्ट प्लस एटसेट्रा वर्ड और प्लस क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो इसका भी एग्जाम्पल देख लेते हैं। मोहन दिल्ली क्यों नहीं जा रहा है, यहाँ मैंने नहीं भी लगा दिया, ठीक है। चलिए तो वापस से बनाएंगे इसे भी। वाई is Mohan, इस चीज़ को ध्यान रखें, नेम का जो फर्स्ट लेटर होता है वो कैपिटल ही बनता है, चाहे वो बीच में आ जाए, साइड से आ जाए, कहीं पे भी आ जाए, इस चीज़ का ध्यान रखना प्लीज़। वाई is Mohan, अब नॉट, ठीक है, सब्जेक्ट के बाद नॉट आएगा, not going to the Delhi, city का भी नाम जो होगा उसका फर्स्ट लेटर भी आपका कैपिटल होगा, तो why is Mohan not going to the Delhi, ठीक है। अब मैं आपको होमवर्क के लिए कुछ टेंस बनाने के लिए बनाने के लिए दे रही हूँ, और प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में इन सारे टेंसेस के आंसर चाहिए, ठीक है। तो ये एज अ होमवर्क के लिए लिख लीजिए आप। फर्स्ट, माताजी खाना क्यों नहीं पका रही हैं, ठीक है। सेकंड, क्या तुम्हारे पिताजी दफ्तर जा रहे हैं? क्या तुम अपने भाई से नहीं लड़ रही हो, ठीक है। ये आप तीन टेंसेस हैं, तो ये आप लोगों के लिए होमवर्क में प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, जिससे कि आंसर मैं आपके देख सकूं कि आप लोग सही जा रहे हैं या नहीं है। आपकी कोई भी परेशानी हो उसे दूर करूं। तो I hope आप लोगों को वीडियो समझ में आई होगी। Thank you.
तो ये मेरे क्वेश्चंस हो गए। और प्लीज़ अगर आप लोगों को लगता है कि कोई और टॉपिक पे मुझे वीडियो डालनी चाहिए तो प्लीज़ मुझे भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, जिससे मैं आपकी वो परेशानी दूर कर सकूँ और उसी टॉपिक पर वीडियो डालूँ। और आप अपने भी क्वेश्चन मेरे से पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के थ्रू, और आप जुड़े रहिए मेरे से कमेंट बॉक्स के थ्रू, जिससे कि मैं आप लोगों की परेशानियों को दूर कर सकूँ। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.